पूरे देश में गणेश उत्सव बड़ी धूमधाम से मनाया जाता है। खासतौर पर महाराष्ट्र में इसकी अलग ही रौनक देखने को मिलती है। Mumbai में चाहे जहां भी गणेश पंडाल सजा हो, आपको हर जगह लाखों की संख्या में लोगों की भीड़ वहां देखने को मिल जाएगी। पंडालों की भव्य सजावट ऐसी होती है कि आप इससे अपनी नजर तक नहीं हटा पाएंगे। आप चाहे किसी भी पंडाल में चले जाए, बप्पा की मूर्ति देखकर आपका दिल खुश हो जाएंगे। सुंदर और अनोखे ढंग से सजी मूर्ति साइज और वजन में भी बहुत ज्यादा होती है। Mumbai में यूं तो कई गणेश पंडाल मशहूर है, लेकिन इन सब में राम मंदिर की तर्ज पर बना गणेश पंडाल इन दिनों चर्चा में बना हुआ है। यहाँ भगवान श्री गणेश को बेहद अनोखे तरीके से स्थापित किया गया। Mumbai से सटे ठाणे जिले के टिटवाला शहर में आदित्य रत्नाकर पाटिल ने अपने हाथों से भगवान श्री राम के मंदिर में भगवान श्री गणेश की प्रतिमा का अनावरण किया। बता दें, इसी साल जनवरी महीने में अयोध्या में भगवान श्री राम का मंदिर प्रतिष्ठान हुआ। उसी की तर्ज पर ही आदित्य रत्नाकर पाटिल ने इस बार अयोध्या में स्थित राम मंदिर में भगवान श्री गणेश की मूर्ति स्थापित की। आइए जानते हैं इस अवसर पर आदित्य रत्नाकर पाटिल ने क्या कुछ कहा।
इस बार अयोध्या में जैसे श्री राम मंदिर स्थापित हुआ, वहाँ पर श्री राम की प्राण प्रतिष्ठा हुई। इसे देखकर हमारे मन में यह कल्पना आई कि हम भी इस बार श्री राम का दिखावा करेंगे। इसलिए हमने इस बार श्री राम वनवास प्रवास दर्शन दिखाया गया है। यहाँ पर गणपति बप्पा जटायु पर विराजमान है, जो नौ फुट का है। उसके ही बाजू में श्री राम का बाण भी दिखाया गया है, जो आठ फुट का है। और यहाँ पर हमने वानर सेना भी दिखा, दिखाई गई है, जिन्होंने राम सेतु बनाने में बहुत योगदान दिया गया है। वो यहाँ पर श्री राम की भव्य दिव्य सी बड़ी बारह फुट की मूर्ति हमने यहाँ पर दिखाई गई है। उसके ही बाजू में लक्ष्मण, सीता व श्री हनुमान की भी मूर्ति यहाँ पर स्थापित की गई है।
आप कितने सालों से कर रहे हैं? अलग अलग आपने कला दिखाते हैं आपके गणपति इस तरह।
इस बार हमारा पच्चीसवां साल है।
आपने क्या क्या इसमें जिस तरह आपने राम बनाया दृश्य दिया है बजट का दृश्य में क्या क्या मिक्स किया आपने?
इसे हमने पीओपी, सलिया, लकड़ा व पीओपी की शीट्स व पेंट के द्वारा बनाया गया है।
इसमें कितने दिन का वक्त लगा बनाने में?
इसे हमें लगभग एक महीना लगता है।
कितने लोग शामिल होते हैं बनाने के लिए और कहाँ कहाँ से लोग दर्शन करने के लिए आते हैं?
इसमें बीस पच्चीस लोग रोज़ शामिल होते हैं। वह लोग बहुत दूर दूर से कल्याण, ठाणे, पुणे सभी जगह से यहाँ पर दर्शन करने आते हैं।